अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Kashmiri Chicken Masala बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस chickencurry बनकर तैयार होती है जब हम इसको इस मेथड से बनाते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट मेथड है नॉर्मल chickencurry की रेसिपी से, लेकिन टेस्ट लाजवाब है। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाएंगे। Kashmiri Chicken Masala बनाने के लिए सबसे पहले हम 750 ग्राम चिकन लेंगे और चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। तो इसमें एक टीस्पून नमक डालेंगे, साथ में जाएगा लाल मिर्च का पाउडर एक टीस्पून, एक टीस्पून धनिया का पाउडर डालेंगे, आधा टीस्पून से भी थोड़ा कम हल्दी का पाउडर डालेंगे और आधा टीस्पून डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून अदरक का पेस्ट और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इन सभी Ingredients को अच्छी तरह से मिला देंगे। कम से कम आधे घंटे के लिए इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। ज़्यादा टाइम के लिए रखना चाहते हैं तो फिर फ्रिज में रख दीजिएगा। तो यहाँ पर सब मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। आधे घंटे के लिए मैं इसको मैरिनेट करूँगी, उसके बाद हम चलेंगे दूसरे प्रोसेस की तरफ। चिकन मैरिनेट हो चुका है। अब एक पैन ले लेंगे, इसमें आधा कप तेल गरम कर लेंगे और अब हमने जो चिकन मैरिनेट किया है वो हमें इसमें अरेंज कर देना है इस तरह से। हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट एक साइड से फ्राई करेंगे, फिर साइड को टर्न करेंगे और दूसरी साइड से भी तीन से चार मिनट इसको फ्राई कर लेंगे। हमें इसको जब तक फ्राई कर लेना है जब तक चिकन में एक हल्का सा गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता है। तो यहाँ पर सात से आठ मिनट हाई फ्लेम पर मैंने चिकन को फ्राई कर लिया है और चिकन में एक हल्का सा गोल्डन कलर आने लगा है। तो अब हमें चिकन के पीसेस को बाहर निकाल लेना है और इस तरह से सभी चिकन के पीसेस को हम बाहर निकाल लेंगे। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। तो ये दो मीडियम साइज़ की प्याज हैं, यानी कि एक कप, और प्याज को हमें हल्का सा पिंकिश हो जाने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी प्याज हल्की सी सॉफ्ट भी हो गई है और हल्का हल्का सा इसका कलर भी बदलने लगा है। तो अब हमें इसमें मसाले ऐड करने हैं। एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट और एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट इसमें डालेंगे। एक टीस्पून नमक डालेंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून धनिया का पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और आधा टीस्पून डालेंगे हल्दी का पाउडर और एक टीस्पून डालेंगे ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून भर के डालेंगे kasuri methi और इन मसालों को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और इसमें कलर के लिए एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च भी डालेंगे, जिससे कि ग्रेवी का कलर अच्छा आएगा। भून लेंगे थोड़ा सा मसाले को और जब मसाला भून जाएगा हम इसमें टमाटरों का पेस्ट डालेंगे। तो ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं जिसका मैंने एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया है मिक्सी में डालकर, ये हम इसमें डाल देंगे और टमाटरों के साथ भी थोड़ा सा भून लेंगे जब तक टमाटरों का जो पानी है वो ड्राई नहीं हो जाता है और तेल जो है वो दोबारा से सरफेस पर नहीं आ जाता है, तब तक हम इसको भून लेते हैं। तो इस तरह से हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें वन थर्ड कप यानी कि सत्तर से अस्सी एम एल के करीब दही डाल देंगे और दही डालकर भी थोड़ा सा भून लेंगे इसको।
अब हमें इसमें एक पेस्ट डालना है ड्राई फ्रूट्स का। तो ड्राई फ्रूट्स में आपको लेनी है दस के करीब किशमिश और आठ लेने हैं काजू। इनको मिक्सी में डालेंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सा पानी डालकर। तो ये किशमिश और काजू का एक फ़ाइन पेस्ट है, ये हमने इसमें डाल दिया और थोड़ा सा इसको भी भून लेते हैं डेढ़ से दो मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तो इस तरह से हमारा मसाला जो है अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें ग्रेवी बनाने के लिए एक कप दूध डालेंगे। दूध के साथ ये ग्रेवी जो है बेस्ट जाती है, लेकिन आप चाहें तो पानी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दूध जो है वो बेस्ट रहेगा। मिला देंगे इसको और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने का वेट कर लेंगे। जब उबाल आने लगेगा, हमने जो चिकन के पीसेस फ्राई किए हैं वो हमें इसमें डाल देने हैं। Thirty to forty percent chicken fry करते टाइम गल गया था, बाकी कुकिंग हमें ग्रेवी के साथ कर लेनी है। तो मिला देते हैं चिकन को और अब हमें इसको गला लेना है। तो हम इसको ढककर 12 से 15 मिनट के लिए पकाएंगे या फिर जब तक पका लीजिए जब तक चिकन 100 परसेंट तक कुक नहीं हो जाता है। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर तकरीबन मैंने 15 मिनट के लिए इसको पकाया है और हमारा कश्मीरी चिकन मसाला बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त इसकी ग्रेवी बनकर तैयार हुई है और बहुत ही डिलीशियस हमारा कश्मीरी चिकन मसाला बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी कश्मीरी चिकन मसाला की इस आसान और सुपर डिलीशियस रेसिपी को ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। थोड़े से हरे धने के पत्तों से इसको गार्निश कर लें और चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त हमारा कश्मीरी चिकन मसाला बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही टेस्टी ये बनता है। एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करें, मुझे पूरा यकीन है ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।